हलो स्टुडेंट्स क्लास 12 के जो हमने क्पैसिटेंस जो टॉपिक स्टार्ट किया है उसी को ही आज हम आगे प्रसीड कर रहे हैं लास्ट लेक्चर में हमने क्पैसिटेंस ऑफ और पैरलल प्लेट क्पैसिटर के लिए एक डेरिवेशन किया था कि एक पैरलल प्लेट क्पैसिटर में क्पैसिटेंस किन फेक्टर के उपर डेपेंड करती है और उसकी फॉर्मॉलेशन किस तरह से होती है ओके तो आज हम करने जा रहे हैं कि अगर हमारे पास दो या दो से ज़्यादा कैपैसिटर हैं तो उनका हम एक कम्बिनेशन बना सकते हैं, जैसे आपने 10th क्लास में जब आपने इलेक्टर सिटी चेप्टर पढ़ा होगा, तो जो रिजिस्टर होते थे, आप उनको सीरिज में लगाते थे या तो में लगाते थे, ठीक है, तो रिजिस्टर को का एक सेटप बनता था, या तो आप उसको सीरिज में रखते थे या तो पैरलल में रखते थे, similar हमारे पास अब क्या हैं, क्पैसिटर हैं, तो उन क्पैसिटर को हम, या तो हम सीरिज कम्बिनेशन में रखेंगे, या तो पैरल तो यहां पर हम देखते हैं कि किस तरह से यह सारी प्रोसेस होती है तो सबसे पहले हमारे पास कपैसिटर कपैसिटर in series ठीक है तो series में क्या होगा two or more capacitor are set to be connected in series if a right plate of one capacitor is connected to left place sorry left face of the other capacitor and so on that each capacitor acquired the same charge तो देखिए क्या कहा गया है कि यह मारे पास first capacitor है तो बुले कि capacitors को यह second capacitor है और यह third capacitor है यहां पर हमने तीन capacitor लिए होगे हैं ठीक है कितने भी number of capacitor हम join कर सकते हैं तो इनको series में कब बोलेंगे हमकि यह series में join है तो कहा है कि जो यह पहला capacitor है इसकी जो right plate है ठीक है जो दाएं वाली plate है वो अगले capacitor की left place के साथ join होनी चाहिए ठीक है जो पहले capacitor की right side की plate है वो अगले capacitor की left side की plate से join होनी चाहिए तो हम उसको क्या बोलेंगे कि हमारे क Wait के समय जुडए हैं सीरीज में है ठीक है और ऐसा करने से क्या होगा कि हर कपैसिटर को सेम चार्ज मिलता है जितना चार्ज इसके पास टोर होगा उतना ही इसके पास होगा और इतना ही आगे के पास होगा अगले वाले के पास होगा ठीक है जो जब हम series में capacitor को जोड़ते हैं connect करते हैं तो हर capacitor के पास same charge होता है ओके और जो potential drop होगा ठीक है जो voltage drop होगा तो है यहां से हमने एक source लगाया होगा जिससे हमारा charge आ रहा होगा चलो battery होगी कोई ठीक है उस battery से charge आ रहा है तो इस battery के पास कुछ potential होगा ठीक है जो की charge को flow करवा रहा है तो जो total potential होगा इस battery के पास वो बंट जाएगा यहां पे इसके पास V बना जाएगा इसके पास B2 और इसके पास B3 according to their capacitance अब क्या है कि यह जितने भी capacitor है उनकी capacitance जो है वो हम अलग-अलग मान रहे है ठीक है इसकी C1 है इसकी C2 है इसकी C3 है तो तीन्हों की capacitance अलग-अलग है बट चार्ज सेम स्टोर हो रहा है इसमें भी Q हो रहा है इसमें भी Q इसमें भी Q तो क्या कहा कि यहां पर क्या होगा कैपैसिटर में क्या होगा पोटेंशिल ड्रॉप हो जाएगा ठीक है जो पोटेंशिल हमने बैटरी से अपलाई किया है कुछ पोटेंशिल हमारा जो फर्स्ट कैपैसिटर उसके पास आजाएगा कुछ इसके पास drop हो जाएगा और कुछ इसके पास जो बचा हुआ वो इसके पास आ जाएगा ठीक है तो तीनों capacitor के across अलग लग potential difference है potential drop है तो इसके according V1 इसके B2 और इसका B3 तो यह क्या है इनके capacitor के across क्या है potential difference है ठीक है C1, C2, C3 क्या है इन तीनों capacitor की क्या है capacitance है वो भी लग-लग है ठीक है बट common क्या है common यह है कि जब series में जब आपके capacitor होते हैं तो उनके पास same charge आता है तो देखो किस तरह से यह process होती है वो यहाँ पर लिखी हुई है मैं आपको क्या चार जाया तो यह जो पहला capacitor है हमारे पास है यह जो इसकी प्लेट है इसके ओपर इसको हमने positive charge दे दिया ओके तो देखो यहाँ पे plus q charge सारा का सारा charge इसके पास आ गया अब क्या होगा कि आपका पॉजटिव चार्ज था तो जब हमने इसको यहाँ पे connect कर दिया तो सारा का सारा positive charge यहाँ पे आ गया तो यह जो आपका यह जो plate है इसके पास सिरफ यहाँ पे negative charge बचा है ठीक है यह सारी चीज़ हम already पढ़ चुके है ठीक है अपने प्रेबी इस lecture में तो अब देखिए अब जो यहाँ पे जितना positive था वो सारा का सारा इदर आ गया ठीक है तो सेम चीज यह जो इस capacitor के जो right side के plate है induction के वज़ा से यहाँ पे negative charge आ जाएगा और इस side plate के इस face के उपर positive charge आ जाएगा क्योंकि अब हमने second capacitor को third capacitor के साथ join किया है तो यह जो इस face के उपर positive charge था यह सारा का सारा flow करके जो third capacitor था इस वाली plate के पर आ गया है positive charge ओके तो positive charge यह positive charge होगी plate यह तो induction के कारण यह क्या जाएगी negatively charge होगी यह faces का negatively charge हो जाएगा तो same process चलती रहेगी जो यहाँ पे positive charge आया था यहाँ पर ठीक है जो यहाँ पे positive charge आया था वह आपने अब इसको earth कर दिया ठीक है क्यों earth कर देते हैं previous lecture में आपको बड़े आराम से बहुत धीरे-धीरे में आपको बताया था ठीक है अगर आपने नहीं देखा है तो पिछ आपकी चलत जो lecture है उनको देख सकते हैं तो देखे क्या है कि अब यह जो same charge था वो हर capacitor के उपर आ गया है ठीक है तो अब हमारे पास एक charge करने का बहुत अच्छा combination बनेशन बनेगा है series में तो यहाँ पर इस तरह से capacitor को series में connect करके हम charge को store कर सकते हैं ठीक है किस तरह से process हुआ है वो यहाँ पर same चीज़े ही लिखी हुई है ठीक है तो यहाँ पर अगर हम बात करें mathematically कि यहाँ पर total capacitance कितनी बन जाएगी ठीक है इसके पास c1 है इसके पास c2 है और इसके पास c3 है ठीक है equivalent capacitance इस पूरे system की कितनी बनेगी ठीक है है तो हमारे पास यह पूरा system है ना कोई ठीक है तो कितनी बनेगी आपकी total capacitance वो हम यहाँ पर देखना है ठीक है हमने बात करी थी कि जो हमने v potential यहाँ से जो source से v potential दिया था वो क्या हो यहाँ पर divide हो गया है v1 इसको मिला v1 इसने ले लिया v2 इसने ले लिया और v3 इसने ले लिया ठीक है तो हम बोल सकते हैं कि आपका जो v हमने potential difference दिया था तीनो capacitor को वो तीनो capacitor में v1 plus v2 plus v3 इस तरह से बंट गया ठीक है तो हम बोल सकते हैं कि आपका v is equal to v1 plus v2 plus v3 v1 क्या है v1 is the potential drop across first capacitor ठीक है आपको पता है c capacitance is equal to charge divided by potential होता है ठीक है c is equal to q by b होता है तो v किसके बराबर हो जाएगा v हो जाएगा q by c के एक्वल ठीक है c को cross multiply कर दो v को solid जाओ तो आपका v is equal to q by c के बराबर होगा तो इसी का ही use करके हम equivalent capacitance अब निकाल लेंगे ठीक है तो यहाँ पे हम देखते हैं तो आपका v1 होगा जो first capacitor का v1 होगा ठीक है जो potential drop हो यह potential difference across first capacitor किसके बराबर होगा q divided by c1 जो first capacitor के पास charge है divided by जितना इसकी capacitance है similarly जो b2 होगा ठीक है b2 किसके बराबर होगा v2 is the potential drop across second capacitor ठीक है तो v2 किसके बराबर होगा जितना charge है second capacitor के पास divided by जितनी इसकी capacitance है ठीक है v2 is equal to q by c2 similarly जो आपका b3 होगा तो b3 किसके cross potential difference है third capacitor के ठीक है तो third capacitor के पास भी आपका q ही charge है divided by इसकी capacitance कितनी है c3 तो यहीं पर यह सारी चीज लिखी हुई है तो इस तरह से आग हमरे पास आगया ठीक है तो हम बोल सकते हैं कि when the capacitor are connected in series potential difference across the combination is the sum of potential difference across each capacitor ठीक है मैंने अभी बताया था आपको कि आपका v is equal to v1 plus v2 plus v3 के equal होगा तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि v1, v2, v3 की value हमने put कर दी यहाँ पर जो हमने यहाँ पर देखी थी ठीक है v1 is equal to q by c1 v2 is equal to q by c2 and v3 is equal to q by c3 ठीक है तो हमने सारी values यहाँ पर put करी ठीक है तो यहाँ पर जब हमने q common लिया ठीक है तो v is equal to q into 1 by c1 plus 1 by c2 plus 1 by c3 ठीक है तो अब हम यह मान के चल रहे हैं कि आपकी जो equivalent capacitance है ठीक है series में वो क्या है हमारी c s ठीक है जो effective capacitance कितनी बनेगी c1, c2, c3 क्या हैं इनकी individual capacitance है ठीक है c1, c2, c3 माली जी आपके सारे तीनों ही क्या है थाई parallel plate capacitor थे इनकी capacitance किसके ओपर depend करती है c is equal to epsilon naught a divided by d इनकी जो plates है उनका area कितना है उन दुनों के बीच की distance कितनी है उसके ओपर depend करेगी ने इनकी capacitance ठीक है कि कितना charge यह store कर सकती है ठीक है तो यह तीनों capacitor अलगलग size के हो सकते है ठीक है वो depend करेगा कि हमने किस तरह के capacitor लिए हुए है ठीक है तो जो equivalent capacitors मनेगी ठीक है उसको हम cs मान रहे है और वो जो equivalent capacitance होगी ठीक है तो वो क्या होगा ठीक है तो v is equal to तो वो equivalent potential जो total potential है divided by charge sorry total potential is equal to charge divided by equivalent capacitance v is equal to q divided by cs okay तो यहाँ पर हम देख सकते है कि v की value जब हमने qycs यहाँ पर पूट करी है ठीक है यह जो v की value है यह qycs यहाँ पर पूट करी ठीक है तो क्योंकि यह v के v है आपका total potential जो आपने परवाइड किया है तीननों capacitor के लिए ठीक है तो उसके साब से यहाँ से हमारे पास के आएगी total capacitance आएगी ठीक है charge q ही है जो charge battery से गया था हर capacitor को same ही charge मिला है ठीक है यहाँ से q charge गया था तो पहले वाले को भी q मिला दूसरे वाले को भी q मिला और तीसरे वाले को भी q ही मिलेगा ठीक है यह series की आपकी क्या होती है यह series की characteristics होती है property होती है ठीक है जब series में capacitor को लगाएंगे तो हर capacitor को same charge मिलेगा तो V के value हमने Q by CS यहाँ पर put कर दी Q से Q क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा तो हमारे पास जो equivalent capacitance आ जाएगी वो कितनी हो जाएगी 1YCS is equal to 1 by C1 plus 1 by C2 plus 1 by C3 ओके तो इस formula से हमें पता चलेगा कि मालो हमने 2 capacitor लगा दिये 3 लगा दिये 4 लगा दिये ठीक है तो अगर 4 भी होता तो 1 by C4 कर देते हम ठीक है तो इस formula का use करके हमारे पास equivalent capacitor हमें एक series में series combination की हमें मिलेगी ओके तो यहां पर जस्ट आपको कुछ यहां पर conclusion लिखे गए है ओके the reciprocal of effective capacitance is equal to the sum of reciprocal of individual capacitance तो और क्या क्या है यहां पर कि the effective capacitance is less than the smallest individual capacitance अब देखो जब आप numerically यह mathematically हमारे पास क्या निश्कर्स निकला मालीजी आपके पास एक capacitor है वो 10 10 microfarad का है ठीक है और दूसरा capacitor है आपके पास 20 microfarad ठीक है इन दोनों को आपने series में लगा दिया तो series में लगाएंगे तो series में लगाने के बाद जो आपका combination है उसकी equivalent capacitance कितनी रह जाएगी तो यहाँ पर इस point पर आपको यह लिखा गया है कि जब आप 1 by Cs is equal to 1 by C1 plus 1 by C2 यह formula लगाएंगे तो आपके पास जो Cs आएगा निकल कर यह जो 10 microfarad वाला सबसे कम capacitance वाला जो capacitor था इससे भी कम answer आएगा ठीक है तो equivalent capacitance जो होगी वो 10 microfarad से भी कम होगी ठीक है तो series में जब आप capacitors को लगाते हैं तो उसकी capacitance बहुत कम हो जाती है इतनी कम हो जाएगी कि जो एक capacitor होगा उसमें जिसकी सबसे कम capacitance है उससे भी कम answer आपके पास आएगा तो यह चीज़ आप लिकिए दा effective capacitance is less than the smallest individual capacitance तो the potential difference across any capacitor is inversely proportional to the capacitance तो बोला गया है कि जिस capacitor का capacitance ज़्यादा होगी उसके across क्या होगा potential difference क्या होगा कम potential drop होगा तो वहाँ पे V is equal to Q by C होता है न तो V क्या है C के inversely proportional है ठीक है जिस capacitor की capacitance ज़्यादा होगी उसके across जो voltage drop होगा potential drop होगा वो क्या होगा कम होगा तो यह सारी चीज़े यहाँ पे बताई गई है अब next है capacitor in parallel capacitors को हमने किस में लगा दिया parallel में लगा दिया तो किस तरह से होगा तो और more than two or more than two capacitors are set to be connected in parallel if the left plate of the all capacitors are connected to one terminal and the right plate of the all capacitors to other terminal of the circuit such that the potential difference across the each capacitor is same तो तो देखो क्या बोला है तो यह तीन capacitors आपने लिए है तो दीज़ादा 3 capacitors which are connected in parallel parallel में कब बोला जाएगा जब यह कह है capacitors की left plate है यह अगले वाले capacitor की left plate है यह भी left plate है यह जो तीन नों capacitor की left plate है यह आपके एक ही terminal के साथ connected है ठीक है और यह जो right plate है यह कह है एक ही terminal के साथ connected है ठीक है तो जब ऐसा combination होगा तो उसको क्या बोला जाएगा फिर ऐसा करने से क्या हुआ देखो सबको यह जो potential इनको यहां से source से मिल रहा था ठीक है जो voltage को source किसी source से मिल रही है ठीक है तो यह जो left plate है यह सारे के सारे एक ही potential के साथ terminal के साथ connected है तो बोलने का मतलब तीनों को क्या मिल रहा है same potential मिल रहा है और इनका जो right plate है वो भी आपके same terminal साथ connected है तो इनको भी same potential मिल रहा है बोलने का मतलब जब आप parallel में किनी capacitor को connect करते हैं तो सभी को same potential मिलता है अगर यहां से B potential दिया जा रहा है तो इसको भी V मिलेगा इसको भी V मिलेगा और इसको भी V मिलेगा तो parallel में हर capacitor को same potential difference मिलता है और series में क्या होता था? Greece में हर capacitor को same charge मिलता था ठीक है? Potential difference अलग-लग होता था उनकी capacitance के according अगर केपेस्टर ज्यादा होती थी तो पोटेंशल डिफरेंस कम होता था ठीक है उस केपेस्टर के अक्रॉस ठीक है पर पैरलल में क्या है पैरलल में हर केपेस्टर को सेम पोटेंशल डिफरेंस मिल रहा है ठीक है बट चार्ज क्या हो जाएगा चार्ज आपका सेम नहीं मिल अब कुछ चार्ज इसमें बंट गया कुछ इसको चला गया और कुछ इसको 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 यहां से हमारी बैटरी से गया था Q चार्ज तो ये Q1 प्लस Q2 प्लस Q3 में क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा ठीक है तो टोटल चार्ज होगा that is equal to Q1 प्लस Q2 प्लस Q3 Q1 मिल गया 1st को Q2 मिल गया 2nd को और Q3 मिल गया 3rd को तो दिखिए अब हम इसमें किस तरह से करेंगे तो आपका C is equal to Q by B होता है तो Q किसके बरबर हो जाएगा C into V तो इसका यूज करके हम इसको solve करेंगे टोटल केपैसिटेंस यहां अब कितनी बनेगी ठीक है equivalent capacitance कितनी बनेगी इस parallel circuit की तो यहां पर Q is equal to C भी हमरे पास आ गया तो देखिए जो individual charge जो store होगा तो देखो हमने बोले let Q be the total charge drawn from the source ठीक है जो source से जो total charge आ रहा था वो कितना है Q है ठीक है source से Q charge आया ठीक है वाद में यह Q1, Q2 और Q3 में divide हो गया तो Q1, Q2, Q3 भी the charge on the each one of each of the three capacitor तो Q1 ठीक है यह जो Q1 है first capacitor के पास इसकी value कितनी होगी Q1 is equal to C1 जितनी इसकी capacitance है multiply by जितना इसके across potential difference है वो कितना है V हर capacitor को V ही मिला है ठीक है Q2 यह जो second capacitor है इसके पास कितना charge आजाएगा that is equal to जितनी इसकी capacitance है C2 multiply by जितना इसका potential difference है इसके across V है ठीक है Q3 is equal to C3 multiply by V जितनी इसकी capacitance है multiply by जितना potential difference इसके across है तो यहाँ पर हम देख सकते है स्टीम चीज यहाँ पर लिखी हुई है प्लस C3 multiply by V ओके तो देखिए जो total charge अब equal if Cp ठीक है equivalent capacitance है आपके parallel combination की ओके तो यह equivalent capacitance है तो इसको हम लिख सकते है Q into Q is equal to Cp equivalent capacitance multiply by जितना potential difference हमने parallel combination को दिया था ठीक है Q is equal to Cp into V हम लिख सकते है that total charge is equal to total capacitance multiply by potential difference लिख सकते है ठीक है total charge given by the source is equal to total capacitance multiply by potential difference तो Q is equal to Q is equal to Cp into V हमने लिख दिया ठीक है इस Q को हमने यहाँ पर put कर देंगे ठीक है तो Cp into V is equal to C1 plus C2 plus C3 into V तो यहाँ से V से V cancel हो जाएगा ठीक है तो हमारे पास जो parallel combination है उसमें कतनी capacitance आ रही है Cp is equal to C1 plus C2 plus C3 ठीक है आपने simply add कर देना है जितने भी capacitor की capacitance होगी सबको simply add कर देना है यहाँ पर पिछले वाली की तरह reciprocal का कोई issue नहीं है ठीक है simply add कर देना है जितने भी capacitor आप parallel में लगा दो आपने कर देना है simply सभी की capacitance को add कर देना है तो यहीं पर conclusions लिखे होए है first है the equivalent capacitance is equal to the sum of individual capacitance potential difference across the combination is same second है third the charge on each capacitor is proportional to its capacitance क्योंकि Q is equal to Cb होता है ठीक है तो जितनी ज़्यादा capacitance होगी तो नहीं ज़्यादा ही charge इसमें store होगा ठीक है the equivalent capacitance is greater than the individual capacitance ठीक है तो जो equivalent capacitance होती है वो individual capacitance से हमेशा ज़्यादा होगी ओके माली जे पहला आपका 10 microfarad का आपने capacitor लगा दिया फिर 20 का लगाया फिर अगल आपने 30 का लगा दिया ठीक है तो इनको add करेंगे तो कितना आगा 30 30 प्लस 50 60 ठीक है equivalent के वेस्टन कितनी होगी 60 microfarad हो जाएगी ठीक है तो 60 सभी से बढ़ा है तो यह है हमारा parallel combination तो अगर आपका कुछ समय ना आया तो इस वीडियो को दिबारा देखिए थेंक यू